Hello friends, welcome back to my channel. आज का ये वीडियो एक story के ऊपर है और story का टाइटल है gulliver in lilliput. तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग story है, आपको बहुत पसंद आएगी। इस story के माध्यम से हम सीखेंगे रीडिंग प्रैक्टिस, फिर प्रोनाउंसिएशन होगा, एक एक शब्द का उच्चारण करते हुए जाऊंगी और वर्ड मीनिंग तो सीखेंगे ही, जितने भी डिफिकल्ट वर्ड है बहुत अच्छे वर्ड मीनिंग दिए गए हैं जिससे आपकी vocabulary बढ़ेगी। और साथ ही में जो भी ग्रामर से रिलेटेड स्ट्रक्चर्स होंगे वो आपको बताते हुए चलूँगी। और आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ बताना चाहती हूँ कि इसी चैनल की प्लेलिस्ट में आप देख सकते हैं बेसिक वीडियोस की एक प्लेलिस्ट बनाई गई है और एक अगर आपकी vocabulary और इंग्लिश थोड़ी एडवांस लेवल की है तो आप एडवांस लेवल के वीडियोस देख सकते हैं। और टेलीग्राम चैनल पे पीडीएफ पोस्ट किए जाते हैं रोज़, तो वहाँ पे आप ज्वाइन करके उसका भी फ़ायदा उठा सकते हैं, वहाँ पे आपको पीडीएफ मिल जाएंगे। और अगर आप सिर्फ एडवांस्ड वीडियोस देखना चाहते हैं, एडवांस इंग्लिश सीखना चाहते हैं, तो इसके लिए तो एक मेरा दूसरा चैनल भी है जो अगर आपको चाहिए तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको उस चैनल का लिंक दे दूंगी। उसमें सारे के सारे ओनली एडवांस इंग्लिश के ऊपर वीडियोस मैं डालती हूँ। तो चलिए अब मैं आगे बढ़ती हूँ और आज की story शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ बताना चाहती हूँ कि ये जो है ये इंग्लिश नेम है Gulliver, हिंदी में हम इसको Gulliver बोलते हैं, तो यहाँ पे तो हम पढ़ेंगे इसको gulliver in lilliput. तो जो Lilliput है वो एक आइलैंड का नाम है, टापू, जो कि एक लैंड होता है जो चारों तरफ से पानी से घिरा होता है, उसको बोलते हैं टापू या द्वीप। तो आइलैंड इंग्लिश में उसको बोलते हैं आइलैंड। तो उस आइलैंड का नाम है Lilliput और जो Gulliver नाम का व्यक्ति था वो Lilliput आइलैंड में गया, तो उसी के ऊपर ये story है, gulliver in lilliput. Gulliver was a very skilled and expert surgeon as well as a ship captain. तो ये बताया गया है, पहले डिफिकल्ट वर्ड्स के मीनिंग जान लेते हैं। स्किल्ड मतलब कुशल, किसी काम को जो कुशलता से करता है, तो स्किल्ड था वो और एक्सपर्ट भी था किसमें, सर्जन। तो सर्जन जो होते हैं, जो सर्जरी परफॉर्म करते हैं उनको बोलते हैं सर्जन, हिंदी में इसको बोलते हैं शल्य चिकित्सक, सर्जरी ऑपरेशन जो करते हैं। तो देखिए जो Gulliver था वो बहुत ही अच्छा, कुशल और माहिर शल्य चिकित्सक था। तो उसका जो प्रोफेशन है वो तो एक डॉक्टर है, as well as a ship captain, और इसके अलावा एज वेल एज और साथ ही क्या था वो, शिप, समुद्री जहाज का कैप्टन, कप्तान। तो अब पूरी लाइन का मतलब ये बना कि Gulliver था, वॉज पास्ट टेंस में है, था एक बहुत ही कुशल और माहिर शल्य चिकित्सक, एक सर्जन था और साथ ही में एक जहाज का कप्तान भी था। समुद्री जहाज की बात हो रही है यहाँ पे, जहाज का कप्तान भी था। He like to travel far on seas and visit small islands. देखिए यहाँ पे जो एस है वो साइलेंट होता है पढ़ते समय, तो हमको क्या बोलेंगे इसको? आइलैंड्स, आइलैंड्स, क्योंकि ये प्लूरल है, सिंगल होगा तो आइलैंड, इजलैंड नहीं बोलेंगे, आइलैंड। तो देखिए ही लाइक्ड, अब ये लाइक का पास्ट टेंस है, second form of verb liked to travel, उसको पसंद था यात्रा करना, फार ऑन सीज, समुद्र में दूर दूर तक, एंड विजिट स्मॉल आइलैंड, और पहुँचना छोटे छोटे द्वीपों पर। विजिट मतलब यहाँ पर भी है कि यात्रा करना, घूमना छोटे द्वीपों पर। दैट वर नेवर डिस्कवर्ड, और वो भी क्या स्पेशल होना चाहिए उसमें, वो जो आइलैंड्स हैं वर नेवर डिस्कवर्ड, जो कि कभी भी खोजे नहीं गए हों किसी के भी द्वारा। तो क्या शौक था Gulliver का? He liked to travel far on seas. तो Gulliver को अच्छा लगता था यात्रा करना, समुद्रों में बहुत दूर दूर तक चले जाना समुद्री यात्रा करते हुए, और एंड और विजिट स्मॉल आइलैंड्स, और घूमना, विजिट करना छोटे छोटे द्वीपों में या टापू में, islands that were never discovered, जो कि कभी भी किसी के द्वारा खोजे ना गए हों, वो बिल्कुल नए हों। वैसे ये पूरी की पूरी एक नॉवल है और इसके चार हिस्सों में डिवाइड की गई है। इसके चार यात्राएँ हैं जो अलग-अलग टापुओं में जाता है। तो ये वाला जो हम कर रहे हैं वो उसकी फर्स्ट जर्नी है जो बहुत ही फेमस हो गई थी। तो अब तो हम जैसे Lilliput की बात करते हैं तो हमारे मन में वही आते हैं छोटे-छोटे से जो टाइनी से लोग होते हैं, वही हमारे दिमाग में छप गए हैं। क्योंकि ये जो है gulliver in lilliput, ये वाली जो नॉवल का ये वाला हिस्सा था वो बहुत फेमस हो गया था। तो देखिए Gulliver went on a total of four voyages, voyage single, voyages कई समुद्री यात्रा, on four different islands full of adventure. तो यहाँ पे यही बताया गया है Gulliver वेंट, गो का पास्ट टेंस है, went second form of verb होती है, गो वेंट गॉन। तो ये जो सेंटेंस है वो सिंपल पास्ट में है। Gulliver वेंट ऑन, Gulliver गया, On a total of four voyages, चार समुद्री यात्राओं पर मिलाकर, कुल मिलाकर चार समुद्री यात्राओं पर, ऑन फोर डिफरेंट आइलैंड्स, चार अलग अलग द्वीपों पर, फुल ऑफ एडवेंचर। और जो वो उसकी यात्रा थी वो थी भरी हुई किससे? एडवेंचर से। सो एडवेंचर तो होता है जोखिम भरे कारनामे, मतलब वहाँ जाके कुछ ना कुछ एडवेंचर उसके साथ होता था, क्योंकि वो तो नया है और नए आइलैंड पे जा रहा है जिसको किसी ने कभी खोजा ही नहीं है, तो वहाँ जाके कुछ ना कुछ एडवेंचर होता था उसके साथ। आज तो हम देखेंगे Lilliput में क्या एडवेंचर होता है। तो Gulliver गया पूरे मिला के चार समुद्री यात्राओं पर, और वो भी चार अलग-अलग द्वीपों पर, जिसमें कि जो उसका समय था, जो उसका अनुभव था, वो बिल्कुल असाधारण था और जोखिम से भरा था। On his first journey, on his उसकी, किसकी? Gulliver की पहली यात्रा जो थी, Gulliver set sail along with his few crew members. Crew, crew नहीं है, क्रू है, क्रू मेंबर्स। तो Gulliver जो है वो चला गया जहाज में बैठकर, समुद्री जहाज में, along with his few crew members. और अपने साथ कौन थे उसके? अलोंग विद उसके साथ थे फ्यू, कुछ क्रू मेंबर्स होते हैं चालक दल के सदस्य। जैसे कि वो जहाज चला, चला रहा है तो उसी में जो और सदस्य होंगे उनको बोलते हैं क्रू मेंबर्स, चालक दल। जैसे कोई एरोप्लेन चलाता है, पायलट होता है, तो उसके भी क्रू मेंबर्स होते हैं जो उसका साथ देते हैं वहाँ पे। तो यहाँ पर भी उस समुद्री जहाज में उसके साथ कुछ चालक दल के सदस्य थे जिनको बोलते हैं क्रू मेंबर्स। तो उनके साथ वो चल पड़ा पहली समुद्री यात्रा करने। ऑल्दो, कॉमा है ये, थोड़ा विराम देंगे यहाँ पे, थोड़ा रुकेंगे। The ship got, ship soon got wrecked. इसमें जो डब्लू है ये साइलेंट होता है तो हम इसको ऐसे पढ़ेंगे रेक्ट। फिर से कॉमा है, थोड़ा रुकिए। And the only survivor, survivor was Gulliver. तो देखिए ऑल्दो मीन्स हालाँकि, हालाँकि क्या हुआ समुद्री यात्रा पे जब वो निकला, the ship जो समुद्री जहाज था, सून गॉट रेक्ट, जल्द ही वो गेट का पास्ट टेंस है गॉट, वो हो गया बर्बाद। रेक्ट है टूट फूट गया, बर्बाद हो गया, तो डूब गया किसी भी तरीके से, जैसे वो उसका समुद्री जहाज बर्बाद हो गया। And the only survivor, survivor का मतलब होता है जो बच गया उनमें से। तो जो भी उसके क्रू मेंबर्स थे उनमें से the only survivor, सिर्फ जो एक बचा हुआ व्यक्ति था जो रह गया था, वॉज Gulliver. वो कौन था? Gulliver ही बच गया उन सब में से।
तो जो सर्वाइवर था वो कौन था? Gulliver. तो ही ओनली सर्वाइव्ड, तो उसको हम ऐसे भी बोल सकते हैं Gulliver was the only person who survived. Gulliver एक व्यक्ति था जो रह गया था, जिसने जो बच गया इस, इस सब में। ऑन रीचिंग लैंड, कॉमा है, रुकिए थोड़ा, he found himself tied up by Lilliputians. और ये कौन है लिलीपुटियंस? ब्रैकेट में दिया गया है, small people who were around 15 centimetre tall. On reaching land, land मतलब जमीन पर जब वो पहुँचा, ही फाउंड, फाइंड का पास्ट टेंस है फाउंड, तो उसने पाया अपने आप को, हिमसेल्फ अपने आप को, टाइड, टाई टी आई ई बांधना, टाइड उसका पास्ट टेंस है, वर्ब की सेकेंड फॉर्म है, बंधा हुआ पाया बाय लिलीपुटियंस। Lilliput जो द्वीप है उसमें रहने वाले लोगों को बोलते हैं लिलीपुटियंस, मतलब Lilliput में रहने वाले लोग लिलीपुटियंस। हम बोलते वक्त भी जहाँ रहते हैं उसमें आई ए एन लगा दें तो वो बोलते हैं वहाँ पे रहने वाले, जैसे जो लोग आई I T में होते हैं उनको बोलते हैं आई आई टीयंस, इंडिया में रहने वाले इंडियंस, ठीक है। तो आई ए एन लगा दिया तो वहाँ में रहने वाले, Lilliput में रहने वाले लिलीपुटियंस। तो देखिए उसने क्या पाया, अपने आप को बंधा हुआ पाया, किनके द्वारा, किसने उसको बाँध दिया था? लिलीपुटियंस, Lilliput टापू में रहने वाले लोगों ने उसको बाँध दिया था। अब थे कौन ये लिलीपुटियंस? स्मॉल पीपल, छोटे लोग, who were around 15 centimetre tall, जिनकी हाइट कितनी थी? सिर्फ 15 सेंटीमीटर। अब देखिए जैसे ये छोटा स्केल होता है, इस ये होता है 15 सेंटीमीटर का, तो इसको इतनी थी उनकी हाइट बस, तो वो Lilliput कहलाते हैं, छोटी हाइट वाले, Lilliput आइलैंड में रहने वाले लिलीपुटियंस, जिनकी हाइट थी सिर्फ 15 centimetre only. Gulliver was then taken to the capital city. अब क्योंकि एक अजीब आदमी Lilliput आइलैंड में आ गया है तो वहाँ के लोगों को बहुत ही अजीब लग रहा है कि इतना ह्यूज आदमी, अब जो बहुत ही ह्यूज होगा उनके सामने जो सिर्फ 15 सेंटीमीटर के लोग हैं तो वो उसको बोलेंगे जायंट, जी आई ए एन टी, विशाल, अ, व्यक्ति, विशाल काय व्यक्ति। तो Gulliver को कहाँ ले जाया गया? फिर then, फिर टेकन ले जाया गया, टुक सेकेंड फॉर्म है और टेकन है थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब। तो he was then taken to the capital city. तो जो भी Lilliput की कैपिटल सिटी होगी वहाँ पर उसको ले गए। कैपिटल का मतलब होता है राजधानी, तो राजधानी में Gulliver को ले गए वो Lilliputians. The people of Lilliput were divided into those who wore high heeled shoes and those who wore low heeled shoes.
अब यहाँ पे आपको मैं ये बताना चाहती हूँ कि ये तो एक बहुत ही बड़ी नॉवल है, बहुत ही थिक है और काफ़ी दिन लग जाते हैं इसको पढ़ने में। तो ये जो मैंने उसका फर्स्ट पार्ट है उसकी समरी बनाई है आपके लिए, ताकि कुछ इंटरेस्ट आए और अगर आपको पढ़ना होगा तो आप नॉवल को भी पढ़ सकते हैं, क्योंकि ईजी है पढ़ना। अब अब आप रोज प्रैक्टिस कर रहे हैं तो आपको ज़्यादा मुश्किल नहीं लगेगा। तो जब वो Gulliver वहाँ पहुँचा कैपिटल सिटी में, तो उसने क्या देखा? The people of Lilliput were divided. तो जो लोग थे Lilliput के, वो सब एक जैसे नहीं थे, उनमें विभाजन हो रखा था। डिवाइड मतलब दो तरीके के थे, एक जैसे नहीं थे, सब लोग एक तरीके की नहीं सोचते थे, डिवाइड, डिवाइडेड थे, वो विभाजित थे। अब किस किस चीज में विभाजित थे? Into those who wore high heel shoes and those who wore low heel shoes. तो दो टाइप के लोग थे, एक तो वैसे थे वोर, वियर का पास्ट टेंस है wore, wear wore worn, W O R N. तो ये तो सेकेंड फॉर्म ऑफ वर्ब है, सेंटेंस है सिंपल पास्ट टेंस में, जिसको पास्ट इंडेफिनिट टेंस भी बोलते हैं। तो जो पहनते थे वो हाई हील शूज, ऊँची एड़ी वाले जूते, हील मतलब एड़ी, ऊँची हाई जूते शूज, हाई हील वाले जूते पहनते थे। और दूसरे लोग जो पहनते थे वोर पहनते थे लो हील शूज, कम एड़ी वाले जूते। तो उनमें विभाजन था, एक तरीके के लोग पहनते थे ऊँची एड़ी वाले जूते और दूसरे तरीके के लोग पहनते थे कम एड़ी वाले जूते। तो ये देखा, अ, यहाँ पे जाके Gulliver ने। और दूसरी चीज जो Gulliver ने नोटिस की वो था, even the political condition of the state was pathetic. Pathetic तो पॉलिटिकल तो हुआ राजनीतिक और कंडीशन स्थिति। तो जो राजनीतिक स्थिति थी किस चीज की, उस राज्य की, Lilliput की, स्टेट की, वो भी क्या थी, बहुत पैथेटिक। पैथेटिक मतलब होता है दयनीय, दया से भरी हुई, मतलब बिल्कुल भी अच्छी नहीं थी जो उस स्टेट की, Lilliput की जो राजनीतिक स्थिति थी वो भी बहुत ही बेकार हालत में थी। The court people were chosen based on rope dancing skills, comma रुकिए, and the king was the person best at rope dancing. तो यहाँ पे लिखा है the court, जो दरबार के लोग थे, जो राजा के दरबार में लोग थे, वर, थे चोजन। देखिए ये थर्ड फॉर्म है वर्ब का, चूज, चोज, चोजन। ये पैसिव वॉइस में लिखा गया सेंटेंस, पीपल वर चोजन, तो वो चुने जाते थे। किस आधार पर वो कोर्ट के पीपल चुने जाते थे? Based on rope dancing skills.
आधारित पर, किस आधार पर? रोप की रस्सी पर वो कितनी कुशलता से नाच सकते हैं। अब कैसी रस्सी? कि जैसे कि जो स्टंट्स दिखाते हैं, जो एक डंडियों के ऊपर एक रस्सी बंधी होती है और उसके ऊपर कितनी कुशलता से कोई चल पाता है, जो कि बहुत ही मुश्किल टास्क होता है। बट ये वाला क्राइटेरिया उन्होंने किस चीज के लिए रखा है कि राजा के दरबार में वो वाले लोग चुनकर रखे जाएंगे जो कि रस्सी पर बहुत अच्छा नाच सकते हैं। कितनी कुशलता से कोई कितना अच्छा डांस कर सकता है और कितनी देर तक बैलेंस बना के रख सकता है, ये उनका बेस था, ये आधार था जिसके आधार पर वो लोग चुने जाते थे। कौन लोग? कोर्ट पीपल, राजा के दरबार में जो भी मंत्री वगैरह होंगे। और and the king was the person best at rope dancing, और जो राजा खुद था, वॉज था the best person, तो वो तो सबसे कुशल था इस, इस काम में, रोप डांसिंग में वो सबसे कुशल था, इसलिए वो बन गया राजा। तो ये तो उनकी राजनीतिक हालत है। तो राजनीति में वो किस तरीके से लोग चुनते हैं अपने दरबार में रखने के लिए जो कि रस्सियों में चढ़ के और बहुत अच्छा डांस कर सकते हैं, उनमें डांसिंग स्किल्स हैं। The king of Lilliput then asked Gulliver to defend them in the war with the neighbouring kingdom Blefuscu. तो जो किंग है Lilliput का, जब उसके सामने Gulliver को पेश किया गया तो उसका साइज देखकर किंग ने क्या बोला? Then asked, Gulliver को बोला, Gulliver टू डिफेंड, कि वो उनकी रक्षा करे, देम उनकी रक्षा करे, इन the war, युद्ध में, विद the neighbouring kingdom, और पड़ोसी राज्य के, और जो पड़ोसी राज्य है उसका नाम है ब्लेफुस्कू। तो इसका मतलब देखिए राजनीतिक स्थिति कैसे अच्छी होगी जब उनकी पड़ोसी राज्यों के साथ भी अच्छे संबंध नहीं है, वो लड़ते हैं उसके साथ। और वो क्या बोल रहा है कि जो पास वाला जो राज्य होगा ब्लेफुस्कू, उसमें लड़ाई करने में या युद्ध में कौन रक्षा करे? Gulliver. अब Gulliver का साइज ही इतना बड़ा है तो ब्लेफुस्कू में भी रहने वाले लोग भी लिली, लिलीपुटियंस की तरह छोटी हाइट के ही होंगे। तो किंग ने उसको बोल दिया है, रिक्वेस्ट करी है कि वो रक्षा करे उनकी युद्ध में पड़ोसी राज्य के साथ, और जिसका नाम है पड़ोसी राज्य का Blefuscu. Lilliput and Blefuscu started the war over which end of an egg should be cracked first while making an omelette. अब कितनी अजीब बात पर लड़ाई हो गई नेबरिंग पड़ोसी राज्यों में। क्या था उनकी जो लड़ाई का मुद्दा, जो बेस था वो क्या था देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है Lilliput एंड ब्लेफुस्कू, Lilliput और ब्लेफुस्कू स्टार्टेड द वॉर, शुरू किया उन्होंने युद्ध, ओवर विच एंड, और किस चीज के ऊपर, कि जो अंडा होता है उसके विच एंड, किस तरफ से या किस किनारे से शुड बी क्रैक्ड, उसको तोड़ा जाना चाहिए फर्स्ट पहले, वाइल मेकिंग एन ऑमलेट, और ऑमलेट बनाते समय। तो क्या है उनका लड़ाई का कारण? ये है, दोनों में लड़ाई हुई कि जो अंडा है जब हम उसका ऑमलेट बनाते हैं तो जब हम उसको टक करके तोड़ते हैं तो वो किस साइड से तोड़ा जाना चाहिए पहले। Which end of an egg should be cracked first, कौन सा किनारा अंडे का शुड बी क्रैक्ड, तोड़ा जाना चाहिए फर्स्ट पहले, while making an omelette, omelette बनाते वक्त। तो ये है उनका लड़ाई का कारण। ऑमलेट की स्पेलिंग देख लीजिए, omelette, O M E L E T T E. देखिए पढ़ते हुए हमको कितनी सारी स्पेलिंग्स देखने को मिलती है, तो हम देखते हैं, साथ में उसका मीनिंग लिखा हुआ होता है तो देर तक हमारे दिमाग में रहता है। अदरवाइज हम कितने भी वर्ड मीनिंग रटते रहें हमको ज़्यादा देर तक रिटेन नहीं हो पाएँगे। लेकिन जब हम पढ़ते हुए, समझते हुए और किस, अ, कौन से कॉन्टेक्स्ट में वो यूज़ किया गया है story में, जब उस तरीके से हम वर्ड मीनिंग याद करते हैं तो हमारी vocabulary बढ़ती है और देर तक हमको याद भी रहता है। आप लोग खुद भी ऐसे वाले कुछ भी जो वर्ड्स हैं यहाँ पे डिफिकल्ट वर्ड्स हैं वो अपनी vocabulary में इंक्लूड कर सकते हैं। Gulliver was shocked but decided to help the king in the war and destroyed the naval army led by Blefuscu. अब Gulliver was shocked, shock का पास्ट टेंस है शॉक्ड, क्योंकि ये पास्ट टेंस में लिखा गया है, वॉज वाला हेल्पिंग वर्ब भी यूज किया गया है पास्ट टेंस का। Is am are present tense के हेल्पिंग वर्ब होते हैं, वॉज और वर पास्ट टेंस के हेल्पिंग वर्ब होते हैं। तो देखिए Gulliver वाज शॉक्ड, Gulliver तो बहुत हैरान हो गया कि ये कौन सी चीज पर ये लोग लड़ाई कर रहे हैं। बट डिसाइडेड, लेकिन उसने फैसला किया, डिसाइड का पास्ट टेंस हो गया, वर्ब सेकेंड फॉर्म डिसाइडेड, उसने फैसला किया टू हेल्प द किंग, जो राजा है उसकी मदद करने के लिए, इन द वॉर, युद्ध में, and destroyed the naval army, और Gulliver ने डिस्ट्रॉयड, डिस्ट्रॉय का पास्ट टेंस है डिस्ट्रॉयड, तबाह कर दिया किसको, द नेवल आर्मी, नौसेना को, ब्लेफुस्कू की सेना को, लेड बाय ब्लेफुस्कू, जिसका नेतृत्व कर रही थी ये नौसेना, जिसका नेतृत्व कर रही थी ब्लेफुस्कू वाले लोग। तो क्या किया Gulliver, पहले तो हैरान हो गया कि ये कितनी छोटी बात पर पड़ोसी राज्यों में लड़ाई हो रही है, लेकिन फिर भी उसके पास तो कोई चारा है ही नहीं। अब वो वहाँ पे जब उस आइलैंड में आ गया है तो मदद करेगा किंग की। तो उसने डिसाइड किया, फिर भी उसने फैसला किया कि वो राजा की मदद करेगा युद्ध में। और तब उसने जब लड़ाई हुई तब उसने तबाह कर दिया, destroyed the naval army led by Blefuscu. तो उसने जो नौसेना जिसका नेतृत्व ब्लेफुस्कू कर रहा था, ब्लेफुस्कू के लोग कर रहे थे, उसको तबाह कर दिया उसने, उनकी नौसेना को। But later the royal building caught fire, comma है, विराम दीजिए, थोड़ा रुकिए, and Gulliver took down the fire by urinating on the palace. तो बट लेटर, लेकिन कुछ समय बाद, the royal building, royal means शाही और बिल्डिंग मीन्स इमारत, कॉट, कैच का पास्ट टेंस है caught, second form of verb है, फायर आग। लेकिन कुछ देर बाद द रॉयल बिल्डिंग, शाही इमारत में कॉट फायर, आग लग गई। And Gulliver took down the fire. Took down का मतलब है उसने बुझाया, आग बुझाई। Gulliver took down the fire, Gulliver ने आग बुझाई by urinating on the palace. Palace महल और यूरिनेटिंग है मूत्र करके। तो Gulliver ने मूत्र करके जो महल में आग लगी हुई थी उसको बुझाया। उस समय पे वही सूझा कि वो जल्दी से जल्दी पानी का इंतजाम कहाँ से करे, तो उसने मूत्र करके महल की आग बुझा दी। अब इस पर क्या हुआ, the king got angry and decided to sentence Gulliver. अब इस बात पर राजा गॉट, गेट का पास्ट टेंस है got, second form of verb है एंग्री, गुस्सा। इस बात पर राजा बहुत गुस्सा हो गए, इवन रानी भी बहुत गुस्सा हो गई थी और उसने बोला था कि मेरे महल को Gulliver ने अपवित्र कर दिया। एंड डिसाइडेड, फिर उन्होंने फैसला किया, डिसाइड का पास्ट टेंस है डिसाइडेड, फैसला किया टू सेंटेंस Gulliver. सेंटेंस का मतलब होता है अपराधी को दंड देना। Gulliver शुड बी सेंटेंस्ड, कि Gulliver को दंड देना चाहिए इस अपराध के लिए। तो जब इन्होंने फैसला कर लिया था कि अब Gulliver को सजा होगी, तो लेकिन क्या हुआ, बट फॉर्चुनेटली, फॉर्चुनेट फॉर्चून से बना है, फॉर्चून मतलब भाग्य, अच्छा भाग्य, फॉर्चुनेटली सौभाग्य से क्या हुआ, he made an escape. He means Gulliver, Gulliver made an escape. Made an escape means वहाँ से निकल भागा Gulliver. एंड रिटर्न्ड, रिटर्न का past tense second form of verb है रिटर्न, वापस लौटना, वापस लौट आया बैक टू इंग्लैंड, और वहाँ से भागकर निकल भागा और वापस लौट आया बैक टू इंग्लैंड, वापस इंग्लैंड लौट आया। फ्रेंड्स, आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा, कहानी पसंद आई होगी, और पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। कमेंट लिखकर ज़रूर बताइए, कुछ इंटरेक्ट कीजिए, आगे आपको किस तरीके की स्टोरीज सुनना पसंद है। टेलीग्राम चैनल पे आप पीडीएफ ले सकते हैं और ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you for watching, see you in the next video.